हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब लोग। सो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में आपके लिए सोशल मीडिया और यूट्यूब से रिलेटेड काफ़ी इंटरेस्टिंग अपडेट लेके आया हूं। सो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना। सो फ्रेंड, गर्मा गर्म खबरों की शुरुआत करते हैं the crazy SK and unemployed roaster के बीच चल रही Controversy के साथ। तो चलो अब इन दोनों की Controversy को थोड़ा सा डिटेल में कवर करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपने दो महीने पहले एक वीडियो देखी होगी जो कि था एक गरीब यूट्यूबर का घर, जो कि काफ़ी ज़्यादा वायरल हुई थी, जो कि thecrazysk ने अपने चैनल पे पोस्ट की थी। फिर एक महीने बाद unemployed roaster ने अपने चैनल पर एक वीडियो डाली जिसके अंदर उन्होंने thecrazysk को पूरी तरीके से एक्सपोज कर दिया था, जिसमें उन्होंने बताया कि अगर तुम्हारे पास फ्रिज, एसी, वॉशिंग मशीन और एलईडी है तो तुम गरीब कैसे हो सकते हो। और इस वीडियो के वायरल होने के बाद thecrazysk को काफ़ी ज़्यादा हेट मिलने लगी, जिसके बाद उन्होंने एक रिप्लाई वीडियो निकाला और उस रिप्लाई वीडियो के अंदर उन्होंने unemployed roaster के उन सारे सवालों का जवाब दिया जो कि unemployed roaster ने उस पहली वीडियो के दौरान उनसे पूछे थे। जिसके बाद thecrazysk के जवाबों से उसकी ऑडियंस काफ़ी ज़्यादा सेटिस्फाई हो गई थी और जितनी हेट अभी तक thecrazysk को मिल रही थी, अब सारी हेट unemployed roaster की तरफ शिफ्ट हो गई थी। और अभी रिसेंट unemployed roaster ने एक रिप्लाई वीडियो निकाली है thecrazysk के लिए, जिसमें उन्होंने Crazy sk को फुली तरीके से फिर से एक्सपोज कर दिया है। और लगता है उनके इस रिप्लाई से उनके सब्सक्राइबर काफ़ी ज़्यादा unemployed roaster से खुश नजर आ रहे हैं, क्योंकि आप लाइक और डिसलाइक का रेशियो यहाँ पे देख सकते हो। और साथ ही साथ उन्होंने अपनी वीडियो के अंदर कहा कि आप thecrazysk को जाके हेट ना दे। और साथ ही साथ उन्होंने नियॉन मैन को भी बायस बताया। उन्होंने कहा कि नियॉन मैन ने thecrazysk की दोनों वीडियो को अपने चैनल पर कवर किया, लेकिन unemployed roaster की उन्होंने एक भी वीडियो को अपने चैनल पर कवर नहीं किया। सो, अगर आपने अभी तक unemployed roaster की इस रिसेंट वीडियो को नहीं देखा है तो इस वीडियो का लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके आप इस कंप्लीट वीडियो को देख सकते हैं। साथ ही साथ आपको मैं thecrazysk की रिप्लाई वीडियो का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। सो इन दोनों वीडियो को देखने के बाद आप खुद ही डिसाइड करें कि इनमें से कौन सही है और कौन गलत है। सो फ्रेंड, बढ़ते अपनी अगली खबर की तरफ जो कि आ रही है lakshya chaudhary की तरफ से। सो यहाँ पे उन्होंने अपनी आईजीटीवी स्टोरी के अंदर बताया कि कैसे 18-19 साल के बच्चे एक दूसरे की पर्सनल पिक को कैसे सोशल मीडिया पर मजे मजे के अंदर शेयर कर देते हैं और जिसके बाद उन्हें काफ़ी बड़े कॉन्सिक्वेंसेस भुगतने पड़ सकते हैं। और इसके बारे में क्या कुछ कहा उन्होंने, चलिए इसके लिए आपको मैं उनकी आईजीटीवी स्टोरी को वीडियो दिखा देता हूँ।
तो भाई कल क्या हुआ, रात में एक लड़के का मैसेज आया, उसने बताया कि उसके दोस्तों के पास उसकी कोई वीडियो वगैरह या फोटो वगैरह कुछ पर्सनल हाथ लग गई, वो उसको कॉल करके ब्लैकमेल कर रहे हैं कि ग्रुप में डाल दें क्या, ये कर देंगे, हंस रहे हैं। उसने कॉल रिकॉर्डिंग भेजी, मैंने नंबर लिया उस लोंडे का जो कर रहा था और सम्राट को ऐड किया। शुरू में तो डांटा वांटा, फिर वो सोलह सत्रह साल के लोंडे, भैया भैया नहीं ऐसा नहीं था, वो था मजाक था, दोस्ती थी, हम तो कुछ ऐसा कर ही नहीं रहे थे, मजाक में कर रहे थे। तो चलो वो तो यारी दोस्ती थी, लेकिन बहुत और भी मैसेज आते रहे, मुझे पता भी है आज क्या होता है कि चल बेस्ट फ्रेंड ने या बॉयफ्रेंड बन के गर्लफ्रेंड बन के, लड़कों के साथ भी होता है, लड़कियों के साथ भी कुछ पर्सनल ले लिया, बाद में रिलेशनशिप टूट गया, दुश्मनी हो गई, तो ब्लैकमेल कर रहे हैं एक दूसरे को कि दूँ क्या, ये करूँ क्या, वो कर, वो कर। भाई इन चीज़ों का अंत नहीं पता क्या होता है तुम लोगों को। हरासमेंट के केस में, ब्लैकमेलिंग में, सामने वाले ने सुसाइड कर लिया, सामने वाला बहन जो सो नहीं पा रहा। एक रिपोर्ट में भाई आजकल एग्जाम्पल सेट करने के लिए तुम्हारे एग्जाम्पल सेट कर देंगे, काउंसिल वाउंसिल जो होती है। और एक बार भी भाई सामने वाले ने कुछ गलत स्टेप उठा लिया, क्योंकि ये उन्नीस बीस की उम्र ऐसी होती है, ऐसा लगता है बहन घर वाले जान से मार देंगे, उन्हें बता नहीं सकते, और ये बाहर आ गया चीज़ तो वैसे मर जाएंगे, तो गलत स्टेप उठा लेते, तुम्हारी ज़िंदगी पूरी ख़त्म हो जाएगी, वो तो जाएगा ही तुम्हारी।
सो, जितने भी यंगस्टर इस वीडियो को देख रहे हैं उन सबसे मेरी एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप मज़े मज़े के लिए किसी के भी पर्सनल स्टफ को ऐसे सोशल मीडिया पर शेयर ना करें, इसके कॉन्सिक्वेंसेस काफ़ी ज़्यादा बुरे हो सकते हैं। सो फ्रेंड, बढ़ते अभी अपनी अगली स्टोरी की तरफ जो कि आ रही है nikhil और shanice की तरफ से। अब जैसा कि हम सबको तो पता ही था nikhil एंड shanice जो है एक दूसरे को डेट कर रहे हैं, लेकिन फ्रेंड्स अभी nikhil ने अपने रिसेंट व्लॉग के अंदर shanice को रिंग पहनाकर अपने रिश्ते को ऑफिशियल कर दिया है। सो चलिए उस व्लॉग की आपको मैं एक छोटी सी क्लिप दिखा देता हूँ।
shanice एक्सपेक्ट नहीं करी, लेकिन मुझे पता है shanice को सब चीज़ चाहिए थी। आज कोई एक्सपेक्ट नहीं कर रहा, किसी को भी मैंने नहीं बताया मैं करने वाला हूँ। हरकतें करनी है अभी।
कैसी?
ये ऐसे
ये फेसू वाला कर रहे
है ना, क्या फेसू वाला कर रहे?
निशान भाई ये
अरे कब होएगा? और ये shanice का गिफ्ट।
अरे
ये ले बैठ के। हाँ, मैं मोबाइल से भी रिकॉर्ड करता हूँ।
अरे ये तो बनता है बॉस।
ये अभी नहीं जाएगा, बाद में जाएगा। मेरे लिटरली हाथ कांप रहे हैं यार, फर्स्ट टाइम कभी हाथ कांपे मेरे। ये ले, how did you like it? See
Nice, you. I wasn't expecting.
और बड़ा लेना है shanice, और बड़ा।
ये रो रही है। अरे वाह वाह वाह।
नहीं नहीं पहले वेरी नाइस। ये
सो फ्रेंड्स, आप लोग कितने हैप्पी हैं इन दोनों कपल्स को एक साथ देखकर, आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बता सकते हैं। और अगर साथ ही आपने उनका रिसेंट व्लॉग नहीं देखा है तो इस व्लॉग का लिंक भी आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके आप इस व्लॉग को देख सकते हैं। सो फ्रेंड, बढ़ते अपनी अगली स्टोरी की तरफ जो कि आ रही carryminati की तरफ से। सो फ्रेंड, carryminati रिसेंटली अपने मैनेजर के साथ इंस्टा पर लाइव आए थे, जहां पे उनके मैनेजर ने बताया कि उन्होंने काफ़ी बड़ी डील साइन कर ली है, जिसके बारे में carryminati को शायद खुद ही नहीं पता था। सो इस पर उन्होंने कैसा रिएक्ट किया, चलिए उस इंस्टा लाइव की आपको मैं एक क्लिप दिखा देता हूँ।
एक इंटरेस्टिंग कॉल खत्म करिए, सरप्राइज तोड़ दूं क्या ऑडियंस का?
मुझे भी नहीं पता क्या आप बोल रहे हो, आप ऐसा मत करो।
तो सरप्राइज तो हमारा भी टूटेगा ना।
हाँ वही तो कह रहा हूँ, हमारा भी तो टूटेगा surprise.
You boys know about it, but हाँ वो आज फाइनल हो गया है। चलो बताएंगे, तसल्ली से बताएंगे।
हाँ हाँ अभी नहीं, ऐसा मत करो यार।
क्या बताने जा रहे हो एकदम से बैठ के सुबह सुबह।
हाँ, मेरे- मेरे लगा रहे क्या अब क्या हो रहा है।
सो अभी बढ़ते हैं अपनी अगली स्टोरी की तरफ जो कि आ रही है Amir siddiqui की तरफ से। सो फ्रेंड, Amir siddiqui को उनके कुछ यूजर्स ने इंस्टा लाइव पर उनसे पूछा था कि वो दिल्ली कब आ रहे हैं। सो इसके जवाब में उन्होंने क्या कुछ कहा, चलिए उनकी इंस्टा लाइव की एक छोटी सी क्लिप मैं आपको दिखा देता हूँ।
तो दिल्ली के लिए जो भी पूछ रहे हैं कि दिल्ली कब आओगे, तो मैं बताना चाहता हूँ कि मेरे को बहुत सारे वो प्रॉब्लम्स के टाइम पे डीएम्स आ रहे थे, जिस दिन दिल्ली आएगा गोली मार देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, ऐसा कर देंगे, वैसा कर देंगे। तो पहली बात यार, अल्लाह बहुत बड़ा है, अपन अल्लाह से डरते और किसी से डरते नहीं, और इंशाअल्लाह दिल्ली जरूर।
सो, यहाँ पर उन्होंने साफ साफ बता दिया कि ऐसी धमकियों से उन पर कोई असर नहीं पड़ने वाला और जल्दी अपने प्रशंसकों से मिलने वो दिल्ली जरूर आएंगे। सो, आप किस तरीके से उनका स्वागत करना चाहोगे दिल्ली में, आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बता सकते हैं। सो फ्रेंड, बस आज ही खबरों में इतना ही। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो आपको करना क्या है, इस वीडियो को लाइक कर देना है, इस वीडियो को पाँच लोगों के बीच जरूर शेयर कर देना है। और फ्रेंड्स, अगर आप ऐसे यूट्यूब और सोशल मीडिया से रिलेटेड डेली इंटरेस्टिंग अपडेट चाहते हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और हाँ फ्रेंड्स, बेल आइकन जरूर दबा लीजिए। सो फ्रेंड, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।